जगबाणी टीविती तोहाड़ा सब्दा बहुत बहुत स्वागत है वेड़ा हुन तक देहां खबरा लगत बीती चौवी फर्वरीनू चड़िगर दे सेक्टर छती दे विच पूत बंगली दे रास्तो परता उठ्या सी पिछले तैस साला तो इथे सेदा तो रुटाइड मेट्चर चड़ा ते उना दी तीने अपने आपनू इथे कैद कार रख्या सी इस्तो बाद स्टम दे देशां दे पुलिस सते सोशल डिपार्टमेंट दी टीम दे रेस्क्यू अपरेशन चलाया अथे रेस्क्यू अपरेशन दे तहत 94 साला दे मेजर चड़ा दे ओना दी तीनो रेस्क्यू कीता गया सी जिनादा की सेक्टर बती दे हस्पताल दे विच इलाज चल रहें एप्पी उती किना हलाता दे विच भीते 23 साला तो इते रेर इसा ने सोचके ही हर कोई हरान है ओने से पूत बंगले दी सफाई शुरू कीती गई है जित्ते की स्टीम दे निर्देशां तो बाद हाटी कल्चर दी पूरी टीम पहुंची होई है तेहे पूरी टीम तिन देना तो लगतार सफाई दे विच लखी होई है ते ओनानों इस करती सफाई दे विच काफी देखता भी सामने आरियाने ओती ही होटी कल्चर वे पागते सुप्रोवाइजर किरपाल सिखने दसे है की उनानों इसे सफाई करन दे विच हले दो दिन लगचान गये ते बीते तिन दना तो ओहो इसे एतियात वर्त दे होई सफाई कर रहेने एक पॉष एडिया में भूतिया बंगला यह था और हम बात करें इस बूतिया बंगले की तो इसमें रहना इमेजर चड़ा और उनकी बेटी यहां पर मिली थी जिनका अब सेक्टर 32 के अश्पताल में इलाज चल रहा है लेकिन इस बूतिया बंगले की अब सफाई होनी शुरू हो गई है आप देख सकते हैं कि सेक्टर 36 में इस भूतिय बंगले में अब सूपरवाइजर किरपाल सिंग होटी कलचे डिपार्टमेंट के उनकी पूरी टीम आई हुई है शनिवार से यह टीम पूरी लगी हुई है और आप देख सकते हैं कि किस तरह से इस पूरे एरिये की अब सफाई की जा रही है और सफाई करने में भी काफी दिक्कत आ रही है क्योंकि तीन दिन से यह लगातार लगे हैं पिछले 23 वर्षों से यह बंद था इस बंगले में कैसे लोग रह रहे थे किरपाल सिंग ने अपने अनुबभ भी शेर करते हुए बताया है कि काफी दिक्कत था और इसको सफाई करने में अभी एक दो दिन और लगेंगे लेकिन होटी कल्चा डिपार्टने ने अब इसकी सफाई करनी शुरू कर दी है पाजी किन्ही देर दी सफाई हो रही है थे लगे शरी वारते लगे हैं अज तिक्जा दिन हो गए सा तो दो में से बत्चा ऑज़ी दोप्ता बाडे हैं अगया है अज अरुआ है अज बुड़ा है आज रहे जी थे पाल बड़ा है वह समस्क आरे मारे है थे थे भी यह पर इस जीना और पर आज यह जोगा फिर फिर जैने कर पाल परसो तक ही होए थे जीना ने ने जीना इस क्योंकि अच्छा में यहां था यहां घूर्टी पम्कृणी है अज्टा था रही नहीं सागता है दियुक्छा नदर देड़ कि अधिन यह बड़ेगा दियुक्या हम मैं गया है एक तो दिन में ये इरिया आपको बिल्कुल पूरी तरह से पहले की तरह दॉर्मल दिखेगा भगवस सेंग पंजाब केस्री जगमाई टीवी चंडिगर करोना हले पूरी तरह तो खत्म नहीं होया कि लोकानी कोवीड ने मदा पालन करना बिल्कुल ही बांद का दिता है गाल करिये सुखना चील्दी ता एथे काफी गंती वीचे टूरिस्ट पुजदे हान पार होन सुखना चील्दीया अजेया तस्वीरा सामने आउन लगिया हान दरसल सुखना लेकुते जिन्नी गंती वीच पेड़ जूटी सी उना वीचो 90 फीसादी लोकाने मास्क ही नहीं पाया होया सी करोना दी रफ्तार पले ही कट होई है पर करोना हले पूरी तरह तो खतम नहीं होया है जिस्तोबद लोकाने सावदा निवर्तनी ही बंद कर दिती है मेडिकल एक्सपर्ट दियां मनिये ता हले वी कोविड नियमा दा पालन करना बेहद जरूरी है जेकर लोक नहीं मनने ता करोना एक वार फेर अपने पैर पसार सकदा है जिस देले ही लोड है लोकानों जागरू किता जाए आते कोविड नियमा दी पालना किती जावे नहीं ता ओ दिन दूर नहीं कि एक वार फेर खालात पहला वर्गे हो जानगे पहला प्रिशासन वनों जेकर कोई व्यक्ति नियमा दा पालन नहीं करदा सी ता ओना दे चलान कटे जानदे सी पारहून इस ते टेल वर्थी जा रही है जिस करके एक वार फेर लोकाने इसनों लाप्रवाही वर्थनी शरू कर दिती है अजे वीची चंडिगर प्रिशासन वी जैदा है कि वो पबलीक वालियां थामा वीच अते लोका वीच जागरुकता लेओन लाई उना लोका दे चलान कटन जो कोविड नियमा दा पालन नहीं कर रहे जगमाई टीवी लेई कुलदीप कुमाती रपोर्ट पूरी ट्राइसी टीवीचे महाशिवरात्री दी तूम है शेहर दी शिव मंदरा वीचे स्वेर्तो ही पगवान शिवदी पूजाता दौर शुरू हो जुक्या है काफी गिंटी वीचे श्रदालू पोले नात दे दर उत्ते पहुंचने है हान शिव मंदरा वीचे स्थापत शिवलिंग नुवी वक्रे तरा दे फुला नाल सुजाया गया है मंदरा वीचे शिवलिंग दे जलब शेक दे नाल पूजा अर्चना लई विशेश इंतरजाम किते गया हन चंडिगर दे वक्वक मंदरा दी असी थ्वानों तस्वीरा दखा रहे हैं हां चंडिगर दे सेक्टर ठाई वीच प्राचीन शिव खेडा मंदर ए मंदर करीब 200 साल पुराना है मंदर दे पुजारी ने दस्या की चंडिगर बनन तो पहला इस पेंड़ दना गुर्दास पूर होया करदासी शर्दालू इत्थी पहुंच देहान के रूप में प्रकट हुए थे और कहते हैं कि भगवान महादेव और परवति का मिलन भी आज की दिन हुआ सोशिवरात्री का तोहार मना जाता है जिससे महादेव का लोग अभिशे करते हैं दूद, जल, फूल, फल, शायद, इत्यादी से बगवान महादेव को प्रसन करने का प्रयास करते हैं बहुत लोग आते हैं अपने पने बाव से यहाँ पर सब पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं उते ही मंदर दी बहर शदा लुआ दी लाइनाल लगियां हुया सी जो पोड़े बाबानों खुश करन लेई पुजे होई सी अते नाल ही अपनी मनुकामना मंग रही सी मैंने मांगा जी पारत का शिवलेंग सबसे पवीत्र होता है प्रशाद मिल गया पुरा आज का दिन अच्छा हो गया शुरुवाद अच्छी हो गई दुजे परसी सेक्टर ती दे महाकाली मंदर दी वी थौनों तस्वीरा दखौन दे हाँ सेक्टर ती दे महाकाली मंदर वीचे दू शिवलिंग हाँ जिसनू नवदेश्वर अते पारदेश्वर दे नाम वजो जाने जानता है इती पारेदा शिवलिंग है जिस दी मानता है कि पारेदी शिवलिंग दी पुजा कर पगवान पोले नाथ खुशुन देहन अति पक्ता दी मनमंगी मुराद पूरी कर देहन। इती वी काफी गेंटी वी चिश्रदा लूप जी होई सन। जिना दा कहना सी कि अज शिवरा त् अतिसाड़ा देश अग्यवदे। काफी गेंटी वी चिश्रदालों पुजे होई सी जिना नी जलावी शेक किता अतिकेहा कि उपोले बाबानों खुश करन पुजे होई हाने। जग्मानी टीवी लेई कुलदीप कुमार दी रिपोर्ट। झाल झाल